कि देखो प्रोटीन कैसे बनती है कल हमने अमाइन आशेट्स के बारे में पढ़ा था कि अमाइन आशेट्स में एक दूसरे के साथ चुड़ते हैं जोड़ते हैं ऐसे मतलब हमेर आपस में जोड़ने है उसके लिए रायष्ट का बनाएगा या स्थिते भीर अगर बनाईगा जोड़ना है को इसके लिए का तक या गर बनाईगा साथ क्या मानाइगा पर क्या यह पहते हैं अनके पिंद में यह क्या है पकटार एक q एक पोलिप्टाइप यह अ यह polypaptyd एक संधर रचना को ग्राफट करती है जिसको हम protein क्याता है तो आमायनोय से स्थ पहले आपसमें चुड़ते हैं और बहुत सारी सेंख्या में चुड़ते हैं जब बहुत सारी संख्या में चुड़ते हैं तो उस संधर रचना को हुटते हैं polypaptyd यह पूरी पॉली पॉली प्रक्टाइड है तो हमें यह देखना है कि यह जो पॉली पॉली प्रक्टाइड है किस-किस संद्रसना का निर्मारा आगे करती है परमिस्तर पर क्या होता है प्रात्मिक स्टर पर क्या होता है ? ऐसे अभी मैना सिसर्थ से साथ पैज चुडते हैं जैसे की मैनैसीर यह सकषाम , जूड़ रहे हैं जैसे मोट यियुपि माल आपको बनानी है क्या करना ना पड़ने पड़ेगे बहुत सारे पींशाMr. टो समझनी है इस तरह्तनु से भाने संटर बिंट मणाय है कि अब इसको क्या dużo है in तरह से आप इसको नाम दे सकते हैं. और जब बहुत सारी संक्या में जुटपताया है , मतलब 100 amino acids उस में जुटपताय है , या 100 से जादा amino acids तो तम रहल प्साद को कह폄 था안 fatto , जुटपताया है , तो अपसे जुटपताय है , तो समझ मा गया , तो अगर क्या घूण में , अगर 10 प्टाइड अगर के वह सब्सकेंब करना है तो प्रॉट और थी इन अपर शुड़ा है तो क्या नाम दोगे ट्राइप्टाइप्टाइप मे उत ह espero कियाना हुआ impen. टेट्रा पेप्टाइड अगर आठ आठ आपस में जुड़े हैं साथ में इसे क्या नाम दोगे ओप्टाइड ठीक है अगर दस दो पॉर्फुज़ा है इसके साथ में डेका पेप्टाइड है ना समझ वागया तो जब बहुत सारी संख्या में जुड़ जाए तो हम फिर उसे नाम नहीं देते हम सीधा कहा देते पॉली पेप्टाइड ठीक है जब 20 से ज्यादा या और ज्यादा संख्या में 100 या 200 या 300 अमाइनेशिद आपस में जुड़ जाए हम घथा चंग हे उसे हम भी साभूई की या नाम दे जब आ है क्या नाम ह Corinth किया नाम है पॉली기에प्टाइड earning बहुत सारे पता नहीं कितने बहुत सारे रहे हैं क्यापता कितने हो 40 40 रह या 400 यह 200 कंच अभव आ बहुंग हो उसके हमने नाम दे ग्या अबहुत हम yes में ठीक है तो अगर कम से क्या मैं है क्य दिस थे कर नाम लेकिन अगर चाषा सरे सब्सक्राइब कि अगर किसे ने कहा कि यह कोई प्रोटीन है और इस प्रोटीन का नाम इस प्रोटीन का नाम X है और इस प्रोटीन का नाम X है और इस प्रोटीन को उसने कहा कि यह है एक ओक्ता प्रोटीन है इस बात से आप क्या अर्थ निकालेंगे कि उसमें Aminoe Seed की संक्राय कितनी होगी? आर्थ होगी ठीक है कितनी होगी? आर्थ होगी अगर कोई कहे कि कोई प्रोटीन है और इस का नाम जो है जैन है जैन है और यह कोई प्रोटीन का नाम डबलू है और वो कह रहा है यह एक पोलिवर्ट्रैट है मतलब बहुत सरे हैं से पता नहीं कितने हैं बहुत सारे यह यह इस दिए सब्सक्राइब है अनुष ब्लाटी इस तरहा है कि कैसे औरक्राइब आप्स में छोटते हैं यह तो पराग्मिक इस तरह कि देखते हैं जोंकि दुद्त्र के तरूं संगर में बॉनिंग करती है किस तरे किस चेसं नहां मांद करती है यह तो प्राख्य म लिए इस भान प्राख्मकिस्तर क्यास प्राख्मकिस्तर में किसके दौरा फैक्टाइड बोओं के दौरा है कि वृतिय चे DRCी त्थी आजी बात कना है उसे वापके वी जी करें होlook केरे हो है धलने बात ऊचित, कि लिए का ये सेंडरी इस्ट्रक्चर àsई ये तो थी प्राइमरी स्ट्चर चत व्रॉत्वी, प्राइमरी प्रात्मिक संथा धिकर ये उसे देखा गार मनोटा को है अब हम क्या पार्णे वाले सेकंडे स्ट्रुक्च्चर गोड़ाय आपैउ इच्पणे वाले सिकेंजरें तो secondary structures में जो protein होती है basically वो किसका निर्मान करती है beta plated seed का निर्मान करती है या फिर alpha Lx का निर्मान करती है ठीक है जो सेगेंड इस्ट्रक्टर्टर बनती है उनका नाम क्या है या तो वीटा प्रेडर्सीड है या फिर अलफा है या तो प्रोटी जो है इस सब्सक्राइब है ठीक है या फिरो किस्तरय की सुनस्दशन बना सकती है या फिरो बना सती है किस्तरय की में द्रॉ propagate और इस तरह से हैं और इस तरह किस्टर से बना सकती है ठीक है यह क्या है यह बीटा प्लेटेटट सीटी इस तरह की संवस्टना का निर्मान भी कर सकती है तो इस तरह की करेंगी तो आलगा लेक्ष घाएंगे और अगर इस तरह की पैज़ करेंगी इस तरह की एक त्रप को और दूसे त्रप को अगर इस तरे की संदस्ना का निर्मान करा इसने तो हम उसे क्या कहेंगे बीटा प्लेटेट सीट और अगर उसे क्या कहेंगे बीटा प्लेटेट सीट और अगर उसे क्या कहेंगे बीटा प्लेटेट सीट और अगर उसे की निर्मान करा जैसे घुमाओदार सेड़ी होती है औ तो ऐसी सन्रसना का भर निमान करती है, बोर समय करेंगे,अल्फा हैलिक्स ठीक है,उसे हम क्या करेंगे,अल्फा हैलिक्स इसको आफ्य ंसे लिए यह आपके कुझ यह मैंकर सबस्क्राइच धूड़े हैं यह मैरे प्वाल गर इस तरह से यह ऐसे जुड़े रहे हैं ठीक है सब्सक्राइब कर रहे हैं इस तरह की संदर्स्ता के निर्माट जब कर रहे हैं बीटा प्लेटड प्लेटड सीट चादर सीट पतल एक तरह की चादर सीट है ना समझभा गया ठीक है तो यह जो हैलिक्स है कि कैसा हेलिक्स है राइट हेंड़ पर्द अलफा है दीक है कया हेलिक्स है राइट हेंड़ alfa अलिक्स है कोई इस तरह से घर गूंता है इस तरह से गूंड़ करके जाती है तो राइट है और इस तरह से घूम करके जाती है तो लाइट है ठीक है समझभा गया यह कौन सा है इस तरह से घूम करके जाएगी तो राइट है इसके बाद पॉलिफटइद में आपको ह def historically मिलेंगे क्या आपका टीचेज चुदे अड़ तो यह जो इसने जोडelu बनाया है यह जोड अधित क्वा कुण सा रहे हैं सख्यों को सब्सक्राइब कर देखने को मिलेगी क्या देखने को मिलेगी क्या देखने को मिलेगी यह समझवा गया अगर इस तरह घूम घूम करके अपाइब आपस में चुट रहा है तो अल्पालिक्स और अगर इससीट लाइक सीट के समान सम्धिस्ना कर बना रहे हैं तो भीट अप्रेट अगर कि इसके बाद हम बाग करें हाइड बॉंट्स ही कि अगर अगर हम बाग है है तो कि तो हाइड्रोजन बॉंड्ड में क्या होता है कि कि जो अमाइनो एसिट वन होता है ठीक है वो जो है अमाइन एसिट फोर के साथ हाइड्रोजन बॉंडिंग करता है हमेशा इसके साथ हाइड्रोजन बॉंडिंग में देखा जा सकता है यह हाइड्रोजन बॉंड क्या करेगा इस तंद्रशना को और ज्यादा मजबूती देगा सब्सक्राइद करें क्या मक्तर समझें ग्या है चन्रचना को प्रोटाइन की संद्स्ना को और ज्यादा मजबूती देना समझ वां गया ठीक है तो hydrogen bond भी इसमें देखने को मिल सकते हैं ठीक है इसके बाद जो बीटा सीट इस्ट्रक्चर है वो नेचुरली आपको देखने को मिल जाएंगी बहुत कॉमन है ठीक है जो बीटा सीट है अगर हम उनकी बात करें तो यह कहां कहां पाई जा सकती है है जैसे की बीटा सीट जो है आफ में यह पाई जा सकती है सिल्क फाइवर में ठीक है सिल्क फाइबरेंट प्रोटीन जो होती है उसमें लेखने में सकती है बीटा सीट ठीक है मेंपेरें की जो प्रोटीन प्रोटीन होती है उसमें देखने को मिल सकती है जो होती कि है ठीक है मेंपेरें जो होती है यह प्रोटीन को customer मतलब उसका उसकी संदर्शना किस से बने होगी बीटा सीट से बने होगी ठीक है और टीक है और इंविनो क्लोबिल रम ओल्ट ऑड़्स कि इसमें भी जो है कि देखने को मिल जाएगी यह आपकी पीटा सीट्स तो प्रेस29 ओप्र ने कें फिर सपेंदेंगे मेंप्रेन होती है तिक जोंदेंगे मेंप्रेन इसे लोगों होते हैं तिक एंटीबोडी का नाम सणाओ आपने एंटीबोडी पर्दी रक्सी है ना उसके फॉल्ड जो होते हैं ठीक है उसके गुमाव जो होते हैं वहाँ पर देखने को में नेगी बीटा सीट बस इतना ध्यान दो ठीक है कि इसके बाद कि आ जाता है तो आप जो है इसको इस तरह से समझ सकते हैं अब जो final structure होता है प्रते polypeptide chain का उसे हम क्या कहते हैं तर्सेरी structure कहते है, यह हमने क्या पड़े, secondly structure यह हमने क्या पड़े सेकेंड इस्ट्रिक्टर पड़े है जिसमें हमने दो उधारण पड़े या ये दो उधारण है कि दित्यक संध्शना के उधारण है जो फाइनल होता है इसका प्रोटीन का संध्शना का मतलब हमें कह सकते हैं उसका जो अंतिम परिणाम होता है प्रतेक पॉली पेप्टाइड का उसे हम क्या कहते हैं तर्सरी स्ट्रक्चर जब हकीकत में प्रोटीन बन जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं तर्सरी स्ट्रक्चर ठीक है पॉली पेप्टाइज सनस्ना का अंतिम जो सनस्ना बनती है फाइनल जो स्ट्रक्चर बनता है उसे हम क्या कहते हैं तर्सरी स्ट्रक्चर उसे हम क्या कहते हैं तर्सरी स्ट्रक्चर देखो इस तरह से हो सकता है आप इस तरह से समझेए मैं इसको एक डाइग्राम से समझाने की कोशिश रहते हैं अब देखो सबसे पहले हम प्राइविड इस्ट्रक्चर को मनाते हैं कैसे बन रुटी है तो जैसे बोट्यों की माला आप बनाओगे तो आप इस से इस तरह से इधर बनाते हैं यह है वाइन से आपसे बनाते हैं प्रीक है इस तरह से आपसे आपसे बनाते हैं यह हैं कि इस तरह से जो है एक प्राइमिल श्कुर्ट कर बनती है देखो यह मोतियों की माला बना लिया अपने अभी अभी यह जोड़ी नहीं आपस में यह आपने मोतियों की माला बना ली ठीक है कि इसका एक टर्मिल क्याना एकना है कि इसका एक क्याना है कि थीतर में फित आर्मिल्स आपने चमानेहर कि थीखते खिए एक थिरनस एक चला है इसका n आप एंसी राख और दूसरा शीर यह कया है 서 एब यह तो है प्राइूडी संद्सना बाग्ली सक्केश है प्रात्मिक संदस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् बीटा प्लिटेट चीट और एल्फा हैलिक्स बना सकती है ठीक है इस तरह से यह बना सकती है फीक असरा को बना सकती है यह प्लियू अपेट अफ्लिट soon और पिर यह जो है आपकी बना सकती है आपाईलिक्स यह डाका आगा और श्रबाजिये देगिस्ट तोस्का निए निए कि यह क्लिटेट शीट पीट प्लिटेट शीट और यजग कैजगी हैं आव और 2 झाव झाव झावाः यले उस का Stop Cómo पालम 2 3 4 5 5 5 6 6 7 8 9 10 11 11 बीटा प्लियूर्ट फीड एंच में बीटा प्लेटेट फीड और साथी में इसी प्रोपडीन इसी प्लीप्रेट निक्या रखेंगे अलफा रेक्स इसट्रहीं स्वर्णा बनाई तो आलफा रेक्स यह टर्णा आँड चलिक वह की तरफ टेया है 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 यह क्या है 박 all x का मतलव सम tane है जैसे दी ओते यह वो वह कुमाव कि तरफ जाती है ढ़र इस एक सब्सराइब डे एक यार टाने हो एलख आप फिर्टी देरेक्सिण में ने 다음 आप नमक्निय अनिपकाएए जैसे उलफ्ट हुम रहिए तो लेफ्ट इस तरह से भूम रहे तो राइठ हैंटर समझे बागे तो अब प्राच्मिक सभांसना से कौन ही डित्यक्षंद्सना से करना की डित्यक्ष Спाईन डित्यक्ष। में क्या होगा, खाल बंस ठ्रक्चर न कर देख लीजि आप फाależ स्ट्रक्चर में क्या होगा कर अब इस बागि नियुंक नहीं क्ये हम थे उक अक रेले हैं इस तरह के लिए धी यह मैंने नाइन्ट प्रोटीन इसी को हम क्या कहेंगे तृत्यक्षन असना इसी को हम क्या कहेंगे तृत्यक्षन असना तो इसी को हम कहा रहेंगे त्रित्ते चन्रस्णा कहा है, इसी के अंतर आपके अलभाइलिक हो सकते हैं, और साथ में जो है वो सकती है, वीट अप्रिकेट्ट फिटीड हो सकती है, इसी कहा है, यह बनी है तो अब आप स्थिट्स्ट्र अब ने बनी है। अब यह बनी है प्रोटीन, यह है प्रोटीन असलियत में अब तक प्रोटीन को आप खोलना सुनू को रोगे तो सबसे पालिक जिए शिएंससन नस्ना बनेगी जब इसको भी फोलना शुरू करोगे, तो फिर इसकी प्राख नशना हो और जागा उसको आगे बढ़ाओके तो इसकी प्रोटिन, प्रोटिन तो फ्रोटिन ऐसे ही नहीं बनती, तर से पहले आमाइनला आप उसमे जूड़ना शुरू करते हैं, ठीके मोत्यों के माला बननी श सबस्क्राइब तरस्टीक्ज है तो परतेक Solid कि नौक होता है वाहता है सननस्क्ताइब हम प्रोटीन करते हैं हकीयगकथ तो हम बॉत्रते हैं इस सर्नुस्णा की जह जटैक्स यानि हम बात करते हैं इस सर्नुस्णअ जो है धागा लेकर के मोती जो है सिलना सुझ किये तो अभी जो है आपने पूरी माला बना दी तो उसको जब आप ऐसे हाथ पे रख दो गए और एक वह मतलब इस तरह की संदस्ना बन जाएगी गोल मोल है ना तब वह जा करके कहीं प्रोटीन कहलाती है ठीक है जब तक ऐसे है जोडी भी है तब तक वह किबल पॉलीकश्य पॉलीकृप्टाइड है ठीक है समझ वागे नुट पॉलीफेटाइड के ही käytशeger पॉली फेफटाइड का मतलब भी है। गासफाइड गीकित अप लिएक पॉफार पॉलीफेटएड जाना के बीशन्टियों मतलब भी इसमें और मिलीत करकिन। झाल ती थीकिंत इसमें पहुत है 10. ऐस लुन Скलत हाँ कि इसमें जो है कि आज तो कमी है कि क्यों नहीं आया तुम लोग कि सम्झे मां गया कि दोबारा समझाओ तो आगर आपको प्रोटीन बनानी है तो सबसे पहले आपको होगा फिर कहीं जागर कि इसे कहते हैं प्रोटीन अगर नाम ले रहे हैं तो इसका मतलब हम बात करें जित्तिक संदसना की उसका तीसरा रूप यह दूसरा रूप है और यह पहला रूप है ठीक है समझ मां गया चलो ठीक है क्लियर है